Welcome students, आज हम आपके लिए जो सेकेंडरी एग्जामिनेशन है 2023 का आपका जो बोर्ड का पेपर है, इसका आपके वो क्वेश्चंस लेकर आए हैं इसके जो आपके स्टेंजा ट्रिक्स के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, यानी स्टेंजा से रिलेटेड आपके जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। इसमें आज हम आप लोगों को लिए वो लेकर आए हैं कि यहाँ पर आपके क्वेश्चन नंबर 16 दिया हुआ है, read any one of the following extracts and answer the questions that follow. यानी कि आपको ये एक्सट्रैक्ट दिया जाएगा आपकी पोएम से और आपसे कहा जाएगा कि ये आप क्वेश्चन है, इनको सोल्व कीजिए। अब आजकल क्या होने लग गया कि एक क्वेश्चन यानी कि आपके दो अंक का एक क्वेश्चन है वो पूछे जाने लग गया कि Rhyme scheme बताइए, यानी write rhyme scheme and rhyming words, यानी कि आपको Rhyme scheme भी लिखनी है और राइमिंग वर्ड्स भी लिखनी है। इसके अथवा में जो दूसरी पोएम का आपके एक्सट्रैक्ट दिया हुआ है वहां पर भी पूछा गया है write the rhyme scheme and words. तो कुल मिलाकर आपको दो अंक तब मिलेंगे जब आपको पहली बात तो ये पता होगी कि Rhyme scheme क्या होती है और राइमिंग वर्ड्स क्या होते हैं। तो मैं क्लियर कर देता हूं कि Rhyme scheme वो होती है जो कि आपके एक पंक्ति को दूसरी पंक्ति या तीसरी पंक्ति या चौथी पंक्ति से कनेक्ट करती है, यानी कि उसका जो अंतिम शब्द की ध्वनि होगी वो कहीं ना कहीं इन जो पंक्तियां आपके दी हुई है इनके लास्ट वर्ड से टच होगी। जैसे कि हम कोई भी सिंगिंग करते हैं, गीत सुनते हैं, गाना गाते हैं, तो अंतिम शब्द अगली लाइन के अंतिम शब्द से मिलता है, ऐसे ये चलती है। तो यहाँ पर आप देखिए ट्वाइस दिया हुआ है, ध्यान से समझ लेना, जिंदगी भर के लिए बार बार समझने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये ट्वाइस दिया हुआ है एक वर्ड। अब यहाँ पर आप बोलेंगे तो यहाँ पर ट्वाइस आया, हमने बोला, यहाँ पर हम इसको Rhyme scheme में ए दे देंगे, क्या आप दे देंगे, दे देंगे ए। और यहाँ पर लास्ट वर्ड क्या है, हेट है, क्या है, हेट। इसको अगर ये दोनों ट्वाइस और यहाँ होता आइस तो ये दोनों ए हो जाती, लेकिन जो पहली पंक्ति का अंतिम शब्द है उसकी ध्वनि अलग है और दूसरी पंक्ति के अंतिम शब्द की ध्वनि अलग है, तो इसको हमने नाम दे दिया बी। ठीक है, अब थर्ड पंक्ति का यानी थर्ड लाइन का आप लास्ट वर्ड देखिए आइस, क्या ये आइस इससे मैच नहीं कर रहा है? आइस इससे मैच कर रहा है या नहीं कर रहा है? ट्वाइस से कर रहा है ना, तो ट्वाइस और आइस एक जैसी आवाज आई, तो अब ये कौन सी ध्वनि हो गई, ए, क्योंकि ये इससे मैच कर रही है। अब ये देखिए हेट, और फोर्थ लाइन का लास्ट वर्ड देखिए ग्रेट, क्या है, ग्रेट। अब ग्रेट किससे मैच कर रहा है आप स्वयं देख लीजिए, ग्रेट और हेट दोनों एक हुए कि नहीं हुए, ग्रेट और हेट एक हुए कि नहीं, ग्रेट और हेट, यानी इसको क्या नाम दिया था हमने, बी।
तो अब आपका आंसर क्या बना, Rhyme scheme तो क्या हो गई इसकी, ए बी ए बी। तो आप आंसर में क्या लिख देंगे, यहाँ पर आंसर में लिख देंगे आप Rhyme scheme क्या लिख देंगे, ए बी और ए बी। और राइमिंग वर्ड्स आपको लिखने हैं ट्वाइस, हेट, आइस, ग्रेट। और यहाँ पर आप ये चारों वर्ड यहाँ पर लिख देना, यानी rhyming scheme is A B A B and rhyming words are twice, hate, ice and great. तो फिर वो आपका सही करके यहाँ पर आपको दो अंक दे देगा, क्योंकि आपका आंसर सही हो गया। दूसरा क्वेश्चन तो आप जानते ही हैं, फिर भी यहाँ बता देता हूँ। वैसे मैंने ये वीडियो Rhyme scheme के लिए बनाया है, फिर भी वो ट्रिक इसमें भी बता देता हूँ। Which thing is also great for destruction, यानी विनाश के लिए कौन सी वस्तु सबसे ज़्यादा ग्रेट है, महान है, बड़ी है। तो आपको डिस्ट्रक्शन मिल जाएगा, ग्रेट मिल जाएगा, ये रहा डिस्ट्रक्शन। तो हमें आंसर लिखना है यहाँ से, for destruction ice is also great, सर्वनाश के लिए आइस ज़्यादा बड़ी है। तो ये आंसर इसका यहाँ मिल गया, ये भी सही हो गया, इसमें दो अंक मिल गए। तो हमारे इसमें टोटल चार में से चार अंक आ गए। दूसरा भी समझा देता हूँ। I am an orphan roaming the street. अब यहाँ पर अंतिम वर्ड दे के ध्यान से समझना, रोमिंग द स्ट्रीट, ये एक लाइन है, इसका लास्ट शब्द क्या है, street. I pattern soft dust with my hushed bare feet. और यहाँ पर फिर दिया हुआ है स्ट्रीट, और इसमें देखिए आप लास्ट वर्ड क्या है, स्ट्रीट के बाद पीठ, ठीक है। तो हमने ऐसे ही किया, पहले लास्ट वर्ड को जिसकी आवाज मैच कर रही स्ट्रीट ए दे दिया। अब यहाँ पर तो दूसरा वर्ड अलग था, ध्वनि अलग थी, ट्वाइस और हेट तो इसको बी दिया था, लेकिन यहाँ पर तो मैच कर रहा है स्ट्रीट पीठ, यानी कि ये भी इसकी की ध्वनि है, तो ये हो गया A. The silence is golden, the freedom is sweet, ये स्वीट, अब स्ट्रीट फीट स्वीट, यानी कि एक ही जैसी ध्वनि है, तो इसकी Rhyme scheme क्या हो गई आपके, ए ए ए, ठीक है, तीनों लाइनों में ए ए ए है, ठीक है। और राइमिंग वर्ड्स क्या लिख देंगे आप, स्ट्रीट, फीट और स्वीट। तो ये आप यहां पर आंसर लिखेंगे, write the rhyme scheme and words. तो rhyme scheme is A A A and words are street, feet और स्वीट, ठीक है। तो ये आपके इसके अंक दो आ गए। आगे बढ़ते हैं, What is golden and what is sweet, क्या तो गोल्डन है और क्या स्वीट है। अब आगे बढ़ते हैं, कहां पर दिया हुआ ये रहा, the silence is golden the freedom is sweet, यानी कि इसका आंसर ये मिल गया। तो दोनों आंसर सही हो गए। इसमें भी आपके दो अंक देगा, इसमें भी दो अंक देगा, यानी यहाँ पर भी आपको चार बटा चार अंक मिल जाएंगे। तो ये जो मैंने आपको ट्रिक बताई है, ये सोलहवें क्वेश्चन की ये फोर अंक, ये आपके अब पक्के आने चाहिए, क्योंकि मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से आपको ये चीज़ बताई है। आशा है आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। ऐसे ही फुल मार्क्स लाने के लिए हम आपको कंटिन्यू जो आपका पूरा पेपर है इसको धीरे धीरे आपको समझाएंगे कैसे आपको पेपर सोल्व करके आना है। बस आप इस वीडियो को ज़रूर लाइक शेयर कर दीजिए और अपने चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.